कश्यप वाले मामले की बात करें तो इसमें जो मैक्सिमम सज़ा है वो सात साल की है, जो सबसे बड़ी धारा इसमें लगाई गई है। चालीस वालीस वीडियोज़ हैं जिनको EOU economic offence unit ने इसको प्रिजर्व करने के लिए बोला है। निर्भर करता है कि आप किस तरीके का अपराध करते हैं। जैसे मनीष कश्यप पे ही IT act के सिक्सटी सेवन धारा के अंतर्गत भी एफआईआर दर्ज की गई है। कि ऑप्शन मटेरियल अगर आप कोई अपने प्लेटफॉर्म पे डाल रहे हैं, कोई अश्लील वीडियो डाल रहे हैं, किसी महिला का अश्लील फोटो डाल रहे हैं, किसी तरीके का अश्लील हरकतें आप कर रहे हैं, तो उसमें जो है इनकम टैक्स की सिक्सटी सेवन एक्ट के धारा के तहत वो मुकदमा दर्ज होता है। दो धाराओं में और मुकदमा दर्ज हो सकता है जो 468 और जो आईपीसी के तहत आती है 468 और 471 में, जिसमें कि आप कोई भी डॉक्यूमेंट है जिसको इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म में आप जो है सर्कुलेट कर रहे हैं, ये जानते हुए कि ये जो है जेन्युइन नहीं है, ये फॉर्ज डॉक्यूमेंट है, लेकिन आप उसको जेन्युइन शो कर रहे हैं।
तो बिहार के यूट्यूबर मनीष कश्यप को लेकर पिछले कई दिनों से हमने आपको तमाम तरीके की सिलसिलेवार तरीके से घटनाएं दिखाई कि किस तरीके से अपनी गिरफ्तारी का फर्जी पोस्ट डालना और साथ ही साथ उनके बैंक अकाउंट को भी सील कर दिया गया, जिनमें 45 लाख से ऊपर की राशि धनराशि जमा थी। लगातार शिकंजा कसा और किस तरीके से कल जो है बिहार की पुलिस ने उन्हें जेल की सलाखों के पीछे पहुंचा दिया। इसको लेकर ये एक देशव्यापी मुद्दा बन चुका है और आज इसी के चलते कानूनी दांवपेच की थोड़ी समझ और कैसे उनकी गिरफ्तारी हुई, कब वो बाहर आएंगे, क्या ये बेल का, का जो प्रोसीजर है वो टफ है या फिर इजीली उनको बेल मिल सकती है, इन सबको जानने के लिए आज सुप्रीम कोर्ट के जाने माने वकील एडीवी रूद्र विक्रम सिंह के साथ हम मौजूद हैं। सर, आपका बहुत बहुत स्वागत है। जिस तरीके से इस पूरे मामले में ईओयू यानी आर्थिक इकाई की बात हो रही है, सबसे पहले मैं चाहती हूँ कि आप हमारे दर्शकों को ये बताएं कि ये आर्थिक इकाई है क्या एक्चुअल में।
देखिए, जब देश में आर्थिक मामलों के अपराध बढ़ने लगे, साइबर क्राइम के मामले बहुत बढ़ने लगे, तो बहुत सारे स्टेट्स ने अपने यहाँ पुलिस के अंतर्गत ही ये इकाई होती है, लेकिन कई सारे स्टेट ने अपने अंदर अंतर्गत जो है इकोनॉमिक ऑफेंस यूनिट करके एक अलग से यूनिट बनाया, जिसमें बिहार ने भी एक दिसंबर 2011 को जब उनको लगा कि बहुत सारे मामले इस तरीके के आ रहे हैं, तो उन्होंने इकोनॉमिक ऑफेंस यूनिट एक बिहार, जो कि इसकी रिपोर्टिंग जो बिहार के डीजी होते हैं उनको ही रिपोर्टिंग होती है, पुलिस के अंतर्गत ही आती है। दिल्ली में भी आपको अगर ज्ञात हो तो इकोनॉमिक ऑफेंस विंग है। और कई सारे स्टेट्स, बहुत सारे स्टेट्स ने अपने इकोनॉमिक विंग बना रखी है, इकोनॉमिक ऑफिस विंग बना रखी है।
हम्म।
तो इनका काम बेसिकली ये होता है कि अगर मान लीजिए कोई मनी लॉन्ड्रिंग से संबंधित कोई मामला हुआ, कोई साइबर क्राइम हुआ, कोई इकोनॉमिक ऑफेंस हुआ, कोई डिसअप्रोप्रिएशन ऑफ एसेट्स हुआ, तो इन सारी चीज़ों को लेकर एक इकाई बनी है जो इन सारे मामलों को की एफआईआर करती है और इनमें जो है खोजबीन करती है।
हम्म। हम्म। अच्छा, ये जो आर्थिक इकाई यूनिट है ईओयू, ये टर्म तो आपने समझा दिया, लेकिन ये बताइए कि इसके तहत जो सजा मिलती है वो किसी भी इंसान को वो कितनी बड़ी हो सकती है और इस सजा का प्रावधान क्या है?
देखिए, ये पूरा पूरा निर्भर करता है कि किन किन धाराओं में एफआईआर हुई है।
हम्म।
जैसे अगर हम मनीष कश्यप वाले मामले की बात करें तो इसमें जो मैक्सिमम सज़ा है वो सात साल की है, जो सबसे बड़ी धारा इसमें लगाई गई है उसमें मैक्सिमम सात साल की है, कुछ में तीन साल की है, कुछ में पाँच साल की है, कुछ में छः साल की है, कुछ में सात साल की है। तो वो निर्भर करता है कि अपराध किस श्रेणी में आता है, अपराध किस तरीके का है, कितना बड़ा अपराध है, कितने रुपए का घोलमाल किया हुआ आपने, कितना बड़ा साइबर क्राइम किया किया है, और उसके बाद पुलिस इन्वेस्टिगेशन में किस तरीके से सबूतों को लेके आती है, किस तरीके से चार्जशीट फाइल करती है। तो ये सारी चीज़ों को मिलाकर देखा जाता है कि किस किस किन धाराओं में एफआईआर दर्ज हुई है और पुलिस कितना जो जिसमें इन जिन धाराओं में एफआईआर पुलिस ने दर्ज की है कितने उस उनके साक्ष्य जुटा पाती है और कोर्ट में वो मामला कितनी हद तक स्टेब्लिश कर पाती है।
अच्छा, पिछले कुछ दिनों पहले जो है बिहार पुलिस ने ट्वीट करके बताया था कि मनीष कश्यप का जो बैंक अकाउंट है जिसमें 45 लाख के ऊपर की जो जमा राशि है जिसे फ्रीज करा गया है, उससे पहले उसमें ये ट्वीट के माध्यम से ये मतलब लोगों के सामने बात रखी कि आर्थिक अनियमितताएं मिली हैं। तो ये आर्थिक अनियमितताएं जो है अगर कानूनी तौर पर देखा जाए तो किस श्रेणी में आती हैं? क्या कुछ घोटाला हुआ या क्या कुछ ऐसी दिक्कतें आई जो पुलिस जो है ये बताना चाह रही थी ट्वीट के माध्यम से कि इनके ट्रांजेक्शन नहीं कर सकते या कुछ डिपॉजिट नहीं कर सकते, एकदम फ्रीज करना पड़ा ये अकाउंट, ऐसा क्या दिक्कत हो सकती है?
देखिए, आर्थिक अनियमितताएं बहुत तरीके की होती हैं। आर्थिक अनियमितता में ये भी आता है कि अगर आप कहीं से फंड ले रहे हैं इनअप्रोप्रिएट तरीके से, आप उस फंड को जब अपना आईटीआर फाइल करते हैं उस फंड को शो नहीं कर रहे हैं, या आप जो ब्लैक मनी का कोई धंधा कर रहे हैं, आप कहीं से वाइट में पैसा ले रहे हैं, ब्लैक उसको बना रहे हैं, ब्लैक का पैसा ले रहे हैं, वाइट बना रहे हैं, तो और बहुत सारे और भी आर्थिक अनियमितताओं, जैसे इस मामले में मुझे लगता है कि आप इलीगल तरीके से पैसा कमा रहे हैं, पुलिस शायद ये इस्टेब्लिश करने की कोशिश करे कि आप जो फेक वीडियोस आप बना रहे हैं, फेक वीडियोस के माध्यम से आप पैसा कमाने, आप आपका जो अल्टीमेट मोटिव था वो पैसा कमाना था, और ये जो लोगों में हेटर्ड फैला के या लो, लोगों में इस तरीके की वीडियोस फैला के, तो अब हो सकता है पुलिस ये पुलिस जो है आगे चल के ये मामला इस्टेब्लिश करने की कोशिश करें।
हम्म, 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 हम्म। अच्छा, आजकल का जो टाइम है वो सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म इतना ज़्यादा वास्ट हो चुका है कि कोई भी इंफॉर्मेशन अगर पास करनी होती है तो सोशल मीडिया का सहारा लेते हैं। ऐसे में सोशल मीडिया का सहारा लेकर जो बिहारी मजदूरों के साथ जो शोषण तमिलनाडु में जिस तरीके से नाट्य रूपांतरण और डिस्क्लेमर के साथ इन्होंने ट्विटर पर पोस्ट किया था और अपनी झूठी गिरफ्तारी की फोटो भी जो है जिस तरीके से इन्होंने पोस्ट करी और बाद में वो Twitter handle Manish Kashyap at the rate forty three का ना होकर इनके फैन पेज का हुआ, बाद में बोला गया कि मनीष कश्यप का अकाउंट था नहीं। इस तरीके के अपराध अगर पकड़े जाते तो इसमें किस तरीके की जो है धाराएं लगती हैं वो जानना चाहते हैं। और साथ ही साथ ये बताइए कि इस इस तरह के अपराध में कितनी बड़ी सजा होती है, क्या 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 छूटने का क्या प्रोसेस है अगर इसमें जो है कुछ सहूलियत दी जाती।
देखिए, जैसा कि इस मामले में देखा गया कि जो करीब चालीस वालीस वीडियोज़ हैं जिनको EOU economic offence unit ने इसको प्रिजर्व करने के लिए बोला है, जो जो भी सोशल मीडिया जिन जिन प्लेटफॉर्म पे डाला गया है, जो 2021 में भारत सरकार income information technology intermediary rules लेके आई थी, उन रूल्स में भी इसका बहुत बहुत अच्छे से इसका वर्णन है कि जब भी कोई ऐसा ऑफेंस होता है तो जो सरकारी एजेंसियां हैं उनको लिखेंगी और उनको जो है बहत्तर घंटे के अंदर वो उस पर कार्रवाई करनी पड़ेगी, या तो अगर सरकारी एजेंसी उनको हटवाना चाहती हैं तो हटाएंगी सर, और वो कहेंगे अगर आपको उसको प्रिजर्व करके रखना है तो प्रिजर्व करके रखें रखना पड़ेगा उनको।
हम्म। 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 हम्म, हम्म।
तो ये संभव जो 2021 का इंटरमीडिएट गाइडलाइंस आई हैं उसकी वजह से ये संभव आज हो पा रहा है। बहुत ज़रूरी है, हालांकि अभी बहुत सारे इसमें सुधार करने की ज़रूरत है, लेकिन बहुत ज़रूरी आ गया। जैसा आपने कहा कि सोशल मीडिया के ज़माने में आज बहुत ज़रूरी है कि इन इन अपराधों पर काम किया जाए। और आपने जैसा कहा कि क्या आ, आ, किस तरीके के अपराध हैं और क्या क्या इसमें सजाएं हो सकती हैं, तो देखिए मैं फिर कहूँगा कि निर्भर करता है कि आप किस तरीके का अपराध करते हैं। जैसे मनीष कश्यप पे ही IT act के सिक्सटी सेवन धारा के अंतर्गत भी एफआईआर दर्ज की गई है।
हम्म।
उसमें होता है कि ऑप्शन मटेरियल अगर आप कोई अपने प्लेटफॉर्म पे डाल रहे हैं, कोई अश्लील वीडियो डाल रहे हैं, किसी महिला का अश्लील फोटो डाल रहे हैं, किसी तरीके का अश्लील हरकतें आप कर रहे हैं, तो उसमें जो है इनकम टैक्स की सिक्सटी सेवन एक्ट के धारा के तहत वो मुकदमा दर्ज होता है।
हम्म। हम्म।
एक दो धाराओं में और मुकदमा दर्ज हो सकता है जो 468 और जो आईपीसी के तहत आती है 468 और 471 में, जिसमें कि आप कोई भी डॉक्यूमेंट है जिसको इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म में आप जो है सर्कुलेट कर रहे हैं, ये जानते हुए कि ये जो है जेन्युइन नहीं है, ये फॉर्ज डॉक्यूमेंट है, लेकिन आप उसको जेन्युइन शो कर रहे हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
जैसे ये किताब है, अगर मैं इसको कहूँ कि मुझे पता है कि इस किताब में जो भी लिखा है वो गलत लिखा है, लेकिन मैं आपको ये कहते हुए दे दूँ कि नहीं इसमें जो जो लिखा है सब सही लिखा है, और आप उसको फॉलो करते हुए कोई ऐसा अपराध कर दें, तो उस तरीके के अपराध जो है I P C four seventy one और फोर सिक्सटी एट में वर्णित है, और उस उसके तहत सात साल की सज़ा है, उसमें सात साल तक की सज़ा है, और जो sixty I T sixty seven act में बता उसमें भी सात साल की सज़ा और दस लाख तक का जुर्माना है उसमें।
हम्म। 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 अच्छा, मेरा जो ये नेक्स्ट क्वेश्चन है वो बहुत सारे दर्शक ही जानना चाहते हैं, क्योंकि मनीष कश्यप का जो अकाउंट जिस तरीके से जो है बिहार की पुलिस ने जो है फ्रीज करा है और वो कोई भी ट्रांजैक्शन नहीं कर सकते, जाहिर सी बात है, तो उसमें जितने भी पैसे पड़े हैं अब उन पैसों का क्या होगा ये जानना चाहते हैं बहुत सारे दर्शक।
देखिए, उसके लिए लीगल रेमेडीज़ उनके पास है। अगर वो हो सकता है कि कोर्ट जाएं, कोर्ट से अनुरोध करें कि जो ये हमारा अकाउंट फ्रीज हुआ है ये गलत फ्रीज हुआ है, अगर वो जो ये कह रहे हैं, जो एप्लीकेशन लगाएंगे, जो पिटीशन लगाएंगे हाई कोर्ट के सामने, अगर वो ये इस बात को प्रूफ कर पाएंगे कि नहीं इस अकाउंट से हम कोई डिसअप्रोप्रिएशन नहीं हुआ है, कोई भी इरेगुलरिटीज़ इस तरीके की आर्थिक अनियमितताएं नहीं हुई हैं, अगर वो प्रूफ कर लेते हैं तो हाई कोर्ट आदेश दे देगी कि आप भैया इनका जो अकाउंट आपने फ्रीज कर दिया तो ये हटा दीजिए, या फिर जो ये मामला इन पे सारे मामले लंबित हैं, इन मामलों की सुनवाई होगी, इन मामलों में अगर ये बरी होते हैं तब ये अकाउंट इनके डिफ्रीज होंगे, या फिर आ, कोर्ट जो मैंने बताया कि हाई कोर्ट या सुप्रीम कोर्ट, अगर हाई कोर्ट नहीं करता तो सुप्रीम कोर्ट के माध्यम से वो जाएंगे और उनके अकाउंट डिफ्रीज होंगे।
हम्म। हम्म।
यही दोनों तरीका है। और वो पैसे जो हैं वो वो पैसे तब तक उस अकाउंट में फ्रीज रहेंगे, उस उस पैसों का कोई यूज़ कोई नहीं कर पाएगा, ना ही सरकारी एजेंसी कोई पैसे का यूज़ कर पाएगी, ना जो खाता धारक होता है वो यूज़ कर पाएगा, जब तक कि कोर्ट से कोई आदेश नहीं आ जाता उस अकाउंट को डिफ्रीज करने का।
हम्म। अच्छा, अब देखिए जैसे कि ये मामला जो है अब जो है तमिलनाडु राज्य में भी बहुत ज़्यादा मतलब पनप रहा है, क्योंकि जाहिर सी बात है कि यहाँ पे तमिलनाडु राज्य भी एक अपने आप में एक क्वेश्चन अराइज करता है कि बिहारी मजदूरों का जो शोषण और हिंसक जो वीडियो उन्होंने पोस्ट किया था, हालांकि वो नाट्य रूपांतर था, लेकिन इसमें बिहारी मजदूरों को लेकर जो टारगेट करके और फुट फ्रंट पे रखने की कोशिश की गई थी कि तमिलनाडु ऐसे राज्य में भी उनके साथ शोषण हो रहा है, तो इसमें दो एंगल, दो राज्य हो गए शामिल हो गए, एक हो गया बिहारी बिहार राज्य और साथ ही साथ तमिलनाडु राज्य। ऐसे में ये बेल मिलने के चांसेस कितने ज्यादा टफ और कितने ज्यादा क्रूशियल हो सकते हैं, क्योंकि अभी जिस तरीके से उनकी सरेंडर हुआ, गिरफ्तारी हुई, और अब इसमें tamilnadu police भी खास तौर पे एक्टिव नजर आ रही है। कल ही tamilnadu police पहुंच गई हवाई अड्डे से, उनको जो है लगातार जो है ट्रांजिशन ट्रांजिशन रिमांड लेने के लिए पूरा जो है पुरजोर कोशिश कर रही है और अपने राज्य ले जाने की कोशिश कर रही है। ऐसे में क्या लगता है बेल मिलने के चांसेस हैं आगे चल के, कोई कानूनी दाव पे जो जिससे उनको राहत मिल सकती है मनीष कश्यप को?
देखिए, दो मामले हैं।
जी।
tamilnadu police के पुलिस का मामला जो है, जो उन्होंने दर्ज किया है वो मामला अलग चलेगा, जो बिहार पुलिस ने किया, इकोनॉमिक ऑफिस विंग ने किया है, उनका मामला अलग चलेगा।
हम्म। हम्म।
तब तक कि जब तक कि कोई हायर कोर्ट, क्योंकि दो राज्यों का मामला है, इसमें मैं आपको ये भी क्लियर कर दूं कि अगर दो राज्यों का मामला है, दो राज्यों में अलग अलग एफआईआर दर्ज हुई हैं, तो सुप्रीम कोर्ट ही एक कोर्ट है जो इन दोनों मामलों को या तो क्लब करने के लिए बोलेगी या कहेगी कि आप जो है एक मुकदमा इनका ख़त्म कर दीजिए, एक ही जगह मुकदमा चले, या फिर एक से एक या अन्य जगहों पर जब मुकदमे होते हैं कई अन्य राज्यों में और उसमें मसला एक ही होता है, एफआईआर का कंटेंट एक ही होता है।
हम्म, हम्म। बिल्कुल।
जैसे बहुत सारे मामले हमने पुराने नुपुर शर्मा, अर्नब गोस्वामी, इन लोगों के मामले देखे, तो इसमें हाई सुप्रीम कोर्ट ने इन लोगों को राहत दी और ये कहा कि नहीं, अगर एक ही तरीके के कई सारे एफआईआर कंटेंट एक ही है तो केवल एक जगह मुकदमा चलेगा।
हम्म।
तो अगर ये सुप्रीम कोर्ट जाते हैं, सुप्रीम कोर्ट से हो सकता है ये राहत उनको मिल सकती है कि आप जो है, क्योंकि आप एक आदमी को जो हमारा संविधान कहता है, जो हमारी आईपीसी सीआरपीसी कहती है कि एक अपराध के लिए एक आदमी को दो बार सज़ा नहीं दी जा, दी जा सकती। तो उनका अपराध तो वही है जिस जिसमें बिहार पुलिस मामला दर्ज कर रही है और tamilnadu police दर्ज कर रही है।
हम्म।
तो उन दोनों मामलों में किसी एक मामले में ही सजा होगी उसके लिए, लेकिन हालांकि उनको लीगल रेमेडी लेनी पड़ेगी, सुप्रीम कोर्ट जाना पड़ेगा। सुप्रीम कोर्ट अगर वो जाते हैं, अगर मामला एक खत्म होता है तो दूसरे मामले में कार्रवाई होगी।
हम्म।
दूसरा जो आपने सवाल पूछा बेल का, देखिए बेल के मामले में पूरा पूरा मामला ये डिस्क्रिशन होता है कोर्ट का।
हम्म।
बेल में, बेल के लिए अगर जा-, जाते हैं, हालांकि इनका जो आ, अगर मैं एक कानूनी रूप से देखूं तो जो इनका अभी तक का कृत्य रहा है वो कानूनी रूप से थोड़ा सा असहज माना जाएगा। कोर्ट्स भी इसको बड़ी असहजता से लेगी कि आपके, आपको जब पता था कि आपके खिलाफ वारंट इशू हो गया, आपके खिलाफ एफ आई आर हो गया, या तो आप लीगल रेमेडी एंटीसिपेटरी बेल के लिए जाते, आप एंटीसिपेटरी बेल के लिए नहीं गए, आप जो है अलग-अलग हैंडल से, अलग-अलग जगहों से, अलग-अलग तरीकों से आप जो व्यवस्था है उसको चुनौती दे रहे हैं।
हम्म, हम्म, हम्म। हम्म। हम्म।
तो ये मामला मुझे लगता है कि कोर्ट के लिए एक, मनीष कश्यप के लिए एक बहुत पेचीदा हो जाएगा, क्योंकि जब कोर्ट में पब्लिक, पब्लिक प्रोसिक्यूटर खड़ा होगा तो पब्लिक प्रोसिक्यूटर इसी बात को बोलेगा कि आप ये इन, इनको सारी चीज़ें पता होते हुए भी, उसके बावजूद भी इनको पता था।
हम्म। हम्म।
अगर आपको देखिए आपके खिलाफ कोई एफआईआर दर्ज हुई, आपको नहीं पता, एक अलग मसला है, लेकिन अगर आप, आपके खिलाफ एफआईआर हुई है, आपको पता है, आप सोशल मीडिया के प्लेटफॉर्म से आ रहे हैं, सोशल मीडिया के प्लेटफॉर्म पे सरकार को और अन्य अन्य एजेंसियों को चुनौती दे रहे हैं, तो ये एक जो हम कानूनी रूप से देखते हैं ये बहुत गलत जाता है एक्यूज़ के, एक्यूज़ के लिए।
हम्म। हम्म।
आपको अगर जि-, जिस समय पता चला था आप एंटीसिपेटरी बेल के लिए जाते, आप पहले अपने जिला अदालत में जाते, हाई कोर्ट में जाते, सुप्रीम कोर्ट में जाते, अगर आपको नहीं मिलता तब आपको सरेंडर करता, लेकिन सरेंडर उन्होंने तब किया जब आपको 82 की कार्रवाई शुरू हो गई, उसके बाद उन्होंने मजबूरी में सरेंडर किया।
हम्म।
तो ये मुझे लगता है कि एक तकलीफ देने वाला है उन्हें, और बेल मुझे नहीं लगता कि जल्दी मिलने वाली है।
तो कुल मिला के ये कह सकते हैं कि आने वाले टाइम में उनको जल्दी बेल नहीं मिलेगी और ये बहुत ज़्यादा लंबा प्रोसेसर जाने वाला है।
बिल्कुल, बिल्कुल। देखिए जिस, क्योंकि जिस तरीके की धाराएं इसमें, जिस तरीके की ची-, धाराओं में उनको मुकदमा दर्ज किया गया है, जैसा 153, 153 ए, बी, 505, 1 B, 1 C, 468, 470, 471 और सेक्शन 67 ऑफ IT act, तो इतने सारे मामले इन उनके खिलाफ दर्ज हैं, दो-दो जगह दर्ज हैं।
हम्म। हम्म, हम्म।
और इतना, अ, और एक, एक चीज़ मैं और बताऊं कि जब पब्लिक डोमेन में कोई मामला चला जाता है तो बहुत उसको, अ, जो कोर्ट होती है उसको भी बड़ी बारीकी से देखती है, जो प्रक्रियाएं होती हैं वो भी बड़ी बारीकी से, जो पब्लिक प्रोसिक्यूटर होगा वो भी बड़ी तन्मयता से इस केस को देखेगा।
बिल्कुल। हम्म, हम्म, हम्म। हम्म।
तो अ, मुश्किलें जो है, जो बवाल खड़ा करता है ये एक्यूज, मुश्किलें उनके लिए ही खड़ी होती हैं।
हम्म।
और इस मामले में बेल जो है शायद ही बड़ी मुश्किल से मिले। अभी फ़िलहाल तो अगले कुछ महीनों में उनको बेल नहीं मिलने वाली है।
अच्छा, अगर कोई शख्स खुद सामने जाकर जो है सरेंडर करता है, पहली बात तो अपराध दो, अपराधी दो तरह के होते हैं, जो खुद सरेंडर करते हैं भले ही कोई भी सर्कमस्टांसेस के मद्देनजर वो कर रहा है, और अगर खुद, अ, पुलिस उसे गिरफ्तार करती है, दोनों में बहुत डिफरेंस है कि आप खुद, अ, कानून के पास गए और उसने आपने सरेंडर करा। ऐसे में जो सरेंडर करने वाला शख्स है, क्या उसे कोई रियायत मिल सकती है कानूनी तौर पर कि भाई ये खुद चल कर आए हैं?
देखिए, सरेंडर के सरेंडर का स्टेज भी देखा जाता है कि आप किस समय सरेंडर कर रहे हैं।
हम्म।
आपको जब आपके खिलाफ जब एफआईआर हुई, आप पब्लिक डोमेन में है, सोशल मीडिया अकाउंट्स पे है, अखबारों में है, कई सारे चैनल्स पे चल रहा है, लेकिन तब आप सरेंडर करने नहीं आते हैं जब आपके खिलाफ 82, 83 की प्रोसीडिंग, सीआरपीसी 82, 83 में अगर आप कहेंगे तो मैं इसको भी बताऊंगा, सीआरपीसी 82, 83 की प्रोसीडिंग जब शुरू हो गई तब आप सरेंडर करने आते हैं।
हम्म। हम्म। बिल्कुल।
जब आपको लगता है कि अब मेरा घर कुर्की हो जाएगा, मेरे जो प्रॉपर्टी है वो नीलाम हो जाएंगी, तब आप जो है उसके सरेंडर के लिए आते हैं। तो उस समय मुझे नहीं लगता कि सरेंडर का कोई बहुत उनको बेनिफिट मिलने वाला है।
ये जो आपने एटी थ्री का जिक्र किया, वो थोड़ा सा बताएंगे?
देखिए, जब भी कोर्ट किसी एक्यूज के अगेंस्ट में वारंट इशू करता है, बार-बार वारंट इशू करता है और कोर्ट को ऐसा लगता है कि फलाने व्यक्ति, फलाने एक्यूज जो है उसके खिलाफ वारंट इशू हो रहा है और वो जानते हुए कोर्ट में प्रोड्यूस नहीं हो रहा है, वो जो वारंट है उनको उनकी अवहेलना कर रहा है, तो मजिस्ट्रेट जो है पहले 82 की प्रोसीडिंग शुरू करता है कि उसके खिलाफ जो वारंट होते हैं वो कहीं ऐसी जगह पे लगवाया जाता है, जैसे मान लीजिए कोई गांव का रहने वाला है तो गांव की ऐसी जगह पे रहने लगाया जाता है उसके खिलाफ वारंट जहां से सबको दिखे।
हम्म। हम्म, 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 हम्म। हम्म। हम्म।
शहरों में कहीं ऐसी जगह चौराहे पे ऐसे लगा दिया जाता है कि सबको दिखे, या, या न्यूज़पेपर में डाल दिया जाता है कि सबको दिख जाए या उस व्यक्ति को भी दिख जाए। उसके बाद कुछ उसमें समय होता है, उस, उस समय के दौरान भी अगर वो एक्यूज अपने आप को मजिस्ट्रेट के आगे प्रोड्यूस नहीं करता है या एजेंसीज के आगे अपने आप को नहीं प्रोड्यूस करता है, तो फिर 83 की प्रोसीडिंग शुरू होती है, जो, जो आम, आम भाषा में कुर्की की प्रोसीडिंग होती है, तो वो उसके जो प्रॉपर्टीज होती हैं उसको कुर्की, कुर्की की प्रोसीडिंग वो शुरू की जाती है।
हम्म। हम्म। अच्छा, इनके ऊपर जो कार्रवाई चल रही है तमाम तरीके की, उसमें ये कहा गया कि एक पत्रकार होने के नाते ये असत्य और भ्रामक चीज़ों को दुनिया के सामने पेश कर रहे हैं। ऐसे में जो इनका न्यूज़ चैनल है सच तक और सच तक फाउंडेशन, जिसके पैसे इनके पास आए थे अकाउंट में, जो कि पुलिस ने ऑब्वियसली फ्रीज कर दिए हैं, तो ये क्या यूट्यूब चैनल भी इनका बंद हो सकता है आने वाले टाइम में? क्या इस पर भी कोई पुलिस या कार्रवाई या एक तरीके से देखा जाए कि कानूनी कार्रवाई हो सकती है?
देखिए, पहले भी आपने देखा होगा कि बहुत सारे चैनल्स जो, जो गलत खबरें फैला रहे थे उनको कई सारे यूट्यूब चैनल को बंद किया गया।
हम्म।
तो संभावनाएं बिल्कुल हैं, अगर, अगर कोर्ट को लगता है, अगर पब्लिक प्रोसिक्यूटर ये बात कहते हैं कि इनके जो चैनल हैं लगातार ऐसी भ्रामक खबरें फैला रहे हैं, अगर कोर्ट को लगता है तो बिल्कुल कोर्ट आदेश देकर और चैनल बंद करा सकता है, इसमें कोई दो राय नहीं है।
हम्म।
लेकिन वही देखिए, जो इसमें कानून जो है जब साक्ष्यों को देखता है तो बड़ी बारीकी से देखता है। जैसे 40 जो वीडियोज़ हैं वो प्रिजर्व इसलिए कराए गए हैं कि कल को अगर आप मान लीजिए एक्यूज ये कहता है कि नहीं ये मेरे हैंडल से, आपने ट्विटर हैंडल का जिक्र किया, वो पाया गया कि उसके हैंडल से नहीं किसी और के हैंडल से था, तो वो देखा जाएगा, उसकी पूरे जड़ तक जो इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसी उनको जाना पड़ेगा कि वो जो मोबाइल था वो किसके नाम से था, फिर वो इंटरनेट आईपी जो आईपी एड्रेस जो उठा रहा था वो कहाँ से उठा रहा था, किसी साइबर कैफ़े का आईपी था या आपने जो सिम लगा रखी थी उसका आईपी था, फिर उसका मैक एड्रेस चेक किया जाएगा, जो हार्डवेयर कोई भी, जैसे हम कोई लैपटॉप यूज़ कर रहे हैं और ये मोबाइल यूज़ करें तो सबका एक मैक एड्रेस होता है, मैक एड्रेस मैच कराया जाएगा, आईपी एड्रेस मैच कराया जाएगा।
हम्म। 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 हम्म, हम्म। बिल्कुल।
तो ये सारी चीज़ें जो है पुलिस को इस्टेब्लिश करनी पड़ेंगी कि जो ये चीज़ें अपलोड हुई हैं वो इनके ही एसेट से अपलोड हुई हैं, इनका ही अकाउंट था, इनके ही आ, सारे माध्यम थे।
हम्म।
तो इन सारी चीज़ों को जब पुलिस इस्टेब्लिश कर ले जाएगी उसके बाद ही ये कोई।
अब एक आखिरी सवाल ये है कि अगर तमिलनाडु की पुलिस इनको रिमांड पर ले जाती है तो तमिलनाडु की पुलिस को क्या कुछ चैलेंजेस फेस करने पड़ सकते हैं, क्योंकि ये दूसरे राज्य का सवाल है। यहाँ बिहार की पुलिस थी तो ईजिली सारी चीज़ें हो गई, क्योंकि बिहार में इनका घर है, बिहार में ये इन्होंने ग्रोथ करी है, अपना प्रोफेशनल ग्रोथ भी करी है। अगर तमिलनाडु एक अलग राज्य है, हालांकि तमिलनाडु का मेंशन है इसमें क्योंकि घटनाक्रम तो तमिलनाडु के ही सारे सामने आ रहे हैं, तो इसमें अगर उनको रिमांड मिलती तो तब क्या कुछ चैलेंजेस और क्या कुछ चुनौतियां तमिलनाडु की पुलिस को फेस करनी पड़ेंगे?
देखिए, tamilnadu police को आ, जब भी कोई अन्य राज्य की पुलिस दूसरे राज्य में या दूसरे राज्य के क्षेत्र में जाती है तो वहाँ का लो, जो लोकल पुलिस थाना होता है उसको इन्फॉर्म करना होता है, उनके लोगों को लेके जाना होता है।
हम्म। हम्म।
जब तक वो परमिशन नहीं देते तब तक आप उनके क्षेत्र के किसी व्यक्ति को गिरफ्तार नहीं कर सकते, या फिर वहाँ के जो लोकल मजिस्ट्रेट होता है, आप वहाँ के राज्य की पुलिस मजिस्ट्रेट के सामने लगाए, मजिस्ट्रेट ऑर्डर करे तब आप उनको लेके जा सकते हैं। दो माध्यम होते हैं। तो आ, मुझे नहीं लगता कि अगर बिहार पुलिस भी उन, उनके खिलाफ कार्रवाई कर रही है तो बिहार पुलिस कुछ भी ऐसा रोड़ा उत्पन्न करेगी अगर tamilnadu police उनको रिमांड पे ले, ले, ले जाने की कोशिश करेगी। हाँ, एक रोड़ा, कानूनी रोड़ा जरूर पैदा होगा कि क्योंकि वो ऑलरेडी जेल में है, तो जब तक वो जेल में है तब तक उनको रिमांड नहीं मिल सकती।
हम्म।
जब वो या फिर जब वो जुडिशियल कस्टडी में जब भेजे जाएंगे तब हो सकता है कि ये कोर्ट में अर्जी लगाकर उनकी रिमांड की मांग करें और तब उनको हो सकता है कि कोर्ट आदेश करे और उनको रिमांड tamilnadu police को दिया जाए।
बहुत बहुत शुक्रिया सर अपने तमाम जानकारी शेयर करने के लिए। तो जिस तरीके से मनीष कश्यप के लिए हर एक दिन जेल की सेल में गुजारना बहुत ज़्यादा दिक्कत कर रहा है, साथ ही साथ कानूनी दांव पेच में उनके रिमांड से लेकर अब उनको किस तरीके के चैलेंजेस आने वाले वक्त में फेस करने को मिल सकते हैं, ये हमने देश के जाने माने वकील और एडवोकेट रूद्र विक्रम सिंह से जाना। उम्मीद करती हूँ आपको वीडियो पसंद आया हो। वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें। कैमरामैन अमृतांशु के साथ मैं आकांक्षा मिश्रा, indi times.